Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे बहुत ही सुंदर सा मल्टी कलर knitting पैटर्न। इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। लेडीज़ cardigan में, लेडीज jacket में, लेडीज श्रग में, गर्ल्स टॉप में, बच्चों के sweater में, gents half sweater, full sweater में और कैप में और मफलर में भी अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए फ्रंट साइड से ये इस तरह से दिखता है, ये देखिए, और बैक साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए जो स्टिच चाहिए होंगे वो टू के मल्टीपल से होंगे और ये जो डिज़ाइन है टोटल फोर रॉ का डिज़ाइन है। तो चलिए फैन बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए यहाँ पर मैंने टू के मल्टीपल से ट्वेल्व फंदे लिए हैं और अभी तक इसकी कोई भी रॉ नहीं निकाली है। आप जो भी बॉर्डर बनाना चाहें वो नीचे से बना सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं। इसकी फर्स्ट रॉ है और राइट साइड है। इस सारी रॉ को हम ये देखिए इस तरह से सीधे सीधे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। एज स्टिच भी सीधा ही बना लेंगे। फर्स्ट रॉ कंप्लीट हो गई है, सेकंड रॉ है wrong side. As stitch slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास दो उल्टे फंदे हैं, इसके साथ में से यहाँ से ये देखिए दो उल्टे फंदों के बाद यहाँ से हम सिलाई निकालेंगे और एक एक्स्ट्रा स्टिच बनाएंगे। ये देखिए यहाँ से सिलाई निकालेंगे और एक एक्स्ट्रा स्टिच बनाएंगे सीधा बुनते हुए। अब बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बना देंगे। ये देखिए दो फंदे एक साथ लेंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। ये देखिए फिर से हमारे पास यहाँ पर दो फंदे हो गए हैं। देखिए वन टू, फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार एंड तक रिपीट करेंगे। तो फिर से देखिए दो उल्टे फंदों के बाद एक एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे। अब बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे।
फिर से दो फंदों के बाद एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। फिर से दो फंदों के बाद एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। फिर से लास्ट में दो फंदे हैं, एक एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे दो फंदों के बाद और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। ये देखिए धागा आगे करेंगे, यहाँ से यहाँ तक हमने फाइव पैटर्न कंप्लीट किए हैं। लास्ट में हमारे पास स्टिच है, इसको उल्टा बना लेंगे। सेकंड रॉ कंप्लीट हो गई है, थर्ड रॉ है और राइट साइड है। थर्ड रॉ से हम हमारा सेकंड कलर स्टार्ट करेंगे। तो आप ये देखिए यहाँ पर मैंने रेड कलर यूज़ किए किया है, आप जो भी चाहें वो कलर यूज़ कर सकते हैं। तो इस कलर के साथ हम इस सारी रॉ को सीधे सीधे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे और इस धागे को ये देखिए इस तरह से सिक्योर करेंगे। ये देखिए इस सारी रॉ को सीधे सीधे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। एज स्टिच भी सीधा ही बना लेंगे। थर्ड रॉ कंप्लीट हो गई है, फोर्थ रॉ है wrong side. As stitch slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा सीधा बुन लेंगे। अब यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, फिर से दो फंदों के बाद ये देखिए यहाँ से एक एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। ये देखिए यही दो फंदों का पैटर्न हम बार बार रिपीट करेंगे। तो फिर से दो फंदों के बाद एक एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे सीधा बुनते हुए और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। फिर से दो फंदों के बाद एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। फिर से दो फंदों के बाद एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। ये देखिए यहाँ तक हमने फोर पैटर्न कंप्लीट किए हैं। लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा सीधा एज स्टिच उल्टा बना लेंगे।
ये देखिए फोर्थ रो कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे। तो फर्स्ट रो से हम हमारा फर्स्ट कलर ही यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर हमने दो कलर यूज़ किए हैं, आप जो भी चाहें वो कोई और कलर भी यहाँ पर लगा सकते हैं। तो फिर से फर्स्ट रो बनाएंगे फर्स्ट कलर के साथ और इस सारी रो को हम सीधे सीधे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। एज स्टिच भी सीधा ही बुन लेंगे। फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है, सेकंड रो है रॉन्ग साइड। एज स्टिच स्लिप करेंगे, धागा पीछे करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। फिर से दो फंदों के बाद एक एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे सीधा बुनते हुए और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। फिर से यही पैटर्न रिपीट करेंगे। दो फंदों के बाद एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे सीधा बुनते हुए और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे सीधा बुनते हुए। फिर से एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे। फिर से लास्ट में दो फंदे हैं, एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। एज स्टिच उल्टा बना लेंगे। ये देखिए सेकंड रो कंप्लीट हो गई है। थर्ड रो है राइट साइड। फिर से हमारा सेकंड कलर यहाँ पर यूज़ करेंगे, तो आप कोई भी कलर यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो सेकंड कलर के साथ फिर से सारी रो को सीधा सीधा बुनकर कंप्लीट करेंगे। एज स्टिच भी सीधा ही बुन लेंगे। थर्ड रो कंप्लीट हो गई है, फोर्थ रो है और रॉन्ग साइड है। एज स्टिच स्लिप करेंगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बना लेंगे। रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। दो फंदों के बाद एक एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे। फिर से एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे दो फंदों के बाद बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे। फिर से एक एक्स्ट्रा फंदा दो फंदों के बाद बनाएंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे। लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा सीधा एज स्टिच उल्टा बना लेंगे। ये देखिए फिर से इसकी फोर रो कंप्लीट हो गई हैं। ऐसे ही बार बार हम इसकी वन टू फोर रो रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर ये देखिए इस तरह से दिखने लगेगा। ये देखिए, इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। तो फ्रेंड, आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं ऐसी ही और नई नई वीडियो के साथ। Till then bye bye friend.